Friends, welcome back to my channel MP vlogger Dhanvi और मैं हूँ स्वाति। तो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग सब? उम्मीद करती कि बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो आज की डेट पाँच मई है और दिन जो है ट्यूसडे है, हाँ दिन ट्यूसडे है। तो आज बस मैं आपके साथ में मेरा नाइट रूटीन शेयर करने वाली हूँ। जैसे डिनर के बाद क्लीन क्लीनिंग जो होती है वो शेयर करने वाली हूँ। यहाँ पर मेरा जो है लंच लंच बोल रही हूँ, सॉरी, डिनर हो गया था। और डिनर के बाद जो है हमारा जो डेली रूटीन होता है क्लीन करना वो ज़रूरी होता है, क्योंकि हम क्लीनिंग करते हैं ना तो सुबह फिर झंझट नहीं रहती है यार कि सुबह उठते से जो गंदा सा हमें किचन दिखता है तो बहुत दिमाग ख़राब होता है कि यार क्या है सुबह उठे और ये किचन भी साफ़ करना है। तो जैसे हमारे दूसरे दिन के लिए क्या हो जाता है कि इजी हो जाता है, फिर दूसरे दिन हमें ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता है। तो कोशिश करना चाहिए कि जब डिनर हो जाता है तो हमारा जो नाइट रूटीन है जैसे क्लीनिंग वगैरह वो सब कुछ करके ही सोना चाहिए। पर मेरे साथ ऐसा है कि कभी-कभी नहीं हो पाता है। मैं आप लोग के साथ मतलब बिल्कुल मैं आप लोग को बोल रही हूँ कि आप लोगों को करना चाहिए, मुझे भी करना चाहिए, पर ऐसा पॉसिबल जैसे बच्चे के कारण है ना यार, आप बोलोगे हमेशा बच्चे का बहाना बताते हैं। हाँ, मेरे साथ एक ही मतलब यही है कि बच्चे के कारण नहीं कर पाती हूँ मैं नाइट रूटीन। पर अगर आप करोगे ना तो आप देखना, अगर आप अपना नाइट रूटीन पूरा मतलब कंप्लीट करोगे, क्लीनिंग करोगे, सब अरेंज करके रख दोगे ना, तो दूसरे दिन आपको है ना इतने एनर्जेटिक लगेगा और बहुत अच्छा लगे लगेगा, पॉजिटिव फील करोगे आप। और आपका जो मूड है ना वो भी ख़राब नहीं होगा, क्योंकि अपन गंदा सा देखते हैं यार कि बर्तन पड़े हैं, किचन पड़ा है, तो बहुत ही ज़्यादा दिमाग ख़राब होता है। और अगर आप क्लीन करके रखोगे ना तो दूसरा दिन जो है ना आपका अच्छा स्टार्ट होगा। आप करके देखना, मतलब आप करते होंगे। और आप ये भी नोटिस करना जिस दिन आप रात को क्लीनिंग वगैरह नहीं करते हो तो आपका जो मॉर्निंग होती है कितने मतलब बुरे तरीके से रहती है, गुस्सा आता है, चिड़चिड़ होता है मन, तो ऐसा होता है। तो यहाँ पर मैं अभी देखिए मेरा जो गैस वगैरह वो पूरा मैंने क्लीन कर लिया था वहाँ से। और यहाँ पर मैं अभी बर्तन साफ़ कर रही हूँ। तो बर्तन पर ऐसा हो जाता है कभी-कभी कि बर्तन मैं साफ़ नहीं कर पाती हूँ। इशू आती है ना तो इशू क्या करती है, मुझे पकड़ के खींचती है और रोती है, तो मैं कभी-कभी साफ़ नहीं करती हूँ, पर कोशिश करती हूँ कि मैं कर लूँ साफ़, पर कभी-कभी नहीं हो पाता है। पर बर्तन वगैरह है ना डेली साफ़ करके रखना चाहिए। तो यहाँ पर है मैं बर्तन वगैरह साफ़ कर रही हूँ।
फ्रेंड्स यहाँ पर मेरे बर्तन जो है क्लीन हो गए हैं और अभी मैं सिंक साफ़ कर रही हूँ। तो सिंक जब भी मैं बर्तन साफ़ करती हूँ ना, दिन में दो बार करूँ, तीन बार करूँ, कितने भी बार करूँ, तो मैं सिंक हमेशा साफ़ करती हूँ। मैं दिन में एक ही बार नहीं करती हूँ, हमेशा जो है ना साफ़ करती हूँ। तो सिंक जो है ना वो गंदा रहता है तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है ना, क्योंकि बर्तन वहीं पर हम रख देते हैं और गंदा गंदा बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और जो पीने का पानी, पीने का पानी नहीं, जैसे कि खाना बनाने के लिए पानी हम लोग वही देख सकते हो आप, साइड में एक नल है तो वैसे भरते हैं तो वो अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैं हमेशा साफ़ करके रखती हूँ। तो यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं सिंक है ना अच्छे से नहीं लगाया है, सीमेंट लगाया है ना तो वो अच्छे से प्लेन नहीं किया है, तो कचरा वगैरह है ना वहीं पर अटक जाता है और गंदा सा भी लगता है। पर मैं नहीं थी जब ये लगाया था ना, इसके पहले था यही, पर टूट गया था, मतलब गिर गया था नीचे, तो ये दोबारा लगवाया है। और ये मैं फिर पानी के जो कैन है तो इसे मैं साफ़ कर रही हूँ। तो इसमें से जो पानी है वो मैं सोच मतलब निकाल के रख रही हूँ और इसे ना साफ़ कर रही हूँ, क्योंकि वैसे डेली जो नाइट में है ना मैं साफ़ नहीं करती हूँ, जब भी ये पानी ख़त्म होता है ना इसमें से तब जाकर मैं साफ़ करती हूँ। पर ये अभी दो तीन दिन हो गए थे शायद, तो ये है ना गंदा हो गया था। और जैसे बर्तन साफ़ करती हूँ ना तो साबुन वगैरह है ना इस पर जैसे गिर जाती है, जैसे पानी गिर जाता है, तो इसे ना साफ़ करना ज़रूरी होता है। तो मैं दो तीन दिन में एक बार जैसे साफ़ करती हूँ, या फिर जब भी इसमें से पानी ख़त्म होता है तब साफ़ करती हूँ। तो डेली नाइट में तो नहीं करती हूँ मैं साफ़। और क्योंकि साफ़ करने में है ना इसे बहुत दिक्कत होती है, आप देख सकते हैं सिंक में है ना ये आता नहीं है, और इसे है ना मुझे बाहर ले जाके साफ़ मतलब धोना पड़ता है इसे। तो अभी नाइट था तो मैं बाहर ले जाके नहीं धो सकती थी, दिन में ले जा लेती हूँ, या फिर ऐसे यहाँ पर जो है ना साफ़ करने में बहुत दिक्कत होता है, नहीं हो पाता अच्छे से। और नल भी देखिए, नल का पानी भी है ना वहाँ तक नहीं आ पाता है, वो नल का पानी पता है उधर ही साइड गिरता था, तो मैंने एक छोटा सा पाइप लगा दिया ताकि ये दूर तक आए पानी और नीचे ना गिरे। नहीं तो क्या होता है आप देख सकते हो उधर साइड लगाए ना नल तो नीचे गिर जाता है पानी, जो कि गीला सा हो जाता है, और गीला तो अभी भी हो जाता है किचन मेरा।
क्योंकि नल जो आता है ना एकदम प्रेशर के साथ आता है ना तो पानी इधर उधर उड़ता है, कितना भी साफ़ करने की कोशिश करूँ ना गीला ही रह जाता है। तो फिर भी मैं कोशिश करती हूँ कि पानी ना गिरे। जब भी जैसे नल आता है ना तब मैं नल को चालू नहीं करने देती हूँ ना मैं खुद करती हूँ, क्योंकि पानी है ना इधर उधर गिरता है, जब थोड़ी देर बाद है ना चालू करने देती हूँ। तो यहाँ पर मैं इसे साफ़ करके रख रही हूँ। फिर यहाँ पर मैं जो मतलब जैसे मेरे बर्तन भी साफ़ हो गए थे और कैन वगैरह मैंने उसे भी धो लिया था। और फिर देखिए यहाँ पर मैं जो पानी गिरा था ना तो इसे ना पोछा लगा रही हूँ, मतलब कपड़े से साफ़ कर रही हूँ। आप देख सकते हैं इशू बाहर आ रही थी, ऐसा ही करती जब भी मैं किचन में रहती हूँ ना वो आ जाती है और उसे ना पकड़ के ले जाना पड़ता है। वो बाहर उसको कितना भी पकड़ो ना, अगर मैं किचन में रहूँगी तो उसका ज़रूरी है कि वो किचन में आएगी आएगी। हाँ मैं बाहर बैठी रहूँगी ना उसके पास तो बिल्कुल मेरे पास नहीं आएगी, फिर नहीं आती, फिर इधर उधर खेलती रहेगी। पर मैं किचन में आ गई वो तो आएगी, या फिर मैं कुछ भी करती रहूँगी, हॉल में से उठकर कहीं गई तो उसका है कि वो मेरे पीछे आएगी। तो यहाँ पर मैंने जो फर्श वगैरह है वो साफ़ कर लिया, पूरा गीला हो गया था तो सुबह तक अच्छा हो जाएगा, साफ़ हो जाएगा। पर मैं फेस वॉश करके आ गई हूँ। मैं सोचा आप लोगों से बात करूँगी, पर आप लोगों से बात करना पॉसिबल नहीं है, इशू परेशान कर रही है तो मैं बाद में आप लोगों से बात करती हूँ। तो अभी ये मॉर्निंग का टाइम है, तो आ, मैंने आपके साथ मेरा जो Night Cleaning है वो शेयर किया है। और ये जो आ, मतलब सॉरी मॉर्निंग का जो दूसरा, हाँ मतलब दूसरा दिन है ना, तो मॉर्निंग के टाइम है तो वो आपका शेयर कर रही हूँ मैं। तो देखिए हम लोग ने यहाँ पर नीचे ही सोने लगे हैं। नीचे इसलिए सोते हैं क्योंकि हमने जो कूलर है ना बाहर लगाया है, ये हॉल में लगाया है, और जो बेडरूम की विंडो है ना वो विंडो है ना छोटी है, तो वहाँ पर कूलर जो है ना आ नहीं पाता है, तो हमने ना बाहर ही लगाया है कूलर को। हमने सोचा था इस बार कि नया वाला कूलर मतलब एक छोटे साइज़ का जो कूलर है वो लेंगे, पर नहीं हो पा, मतलब नहीं ले सकेंगे इस बार, क्योंकि आप लोगों को पता ही है प्रॉब्लम क्या है, क्यों नहीं ले सकेंगे। तो इसलिए इसीलिए है ना हम लोगों को हॉल में ही इस बार भी गर्मी यही निकालना पड़ेगा। पिछले साल भी हमने जो गर्मी है यहीं पर निकाली थी, इस साल भी यहीं पर निकालना है। तो यहाँ पर जो मैं कंबल वगैरह उठा के रख रही हूँ कि मतलब अच्छे से रख देती हूँ कंबल वगैरह। और ये बिस्तर भी यहीं पर है। हाँ कब से मैं सो कर उठी तब उसके बाद नहीं रखा था, क्योंकि बेड वगैरह है ना, बिस्तर वगैरह मैं नहीं उठाती हूँ, बहुत कम ऐसा होता है कि मैं उठाती हूँ, नहीं तो मैं उठ जाती हूँ। और फिर जैसे घर में रहते तो वो लोग उठा लेते हैं। और हाँ मेरे हस्बैंड है ना ड्यूटी गए थे, नहीं तो वो घर पर रहते हैं ना तो वो कंबल वगैरह है ना उठा के रख देते हैं सब, मुझे उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, पर मेरे हस्बैंड नहीं थे इसलिए मैंने उठाया ये आज।
देख सकते हैं ईशु बाहर से आ गई है घूमकर, मतलब जैसे आंगन में खेलती है तो आ गई है। तो अभी है वो मुझे वीडियो शूट भी नहीं करने देगी। वो क्या करती है, जैसे मैं मोबाइल लेती हूँ और ट्राइपॉड में लगाती हूँ ना तो वो ले लेती है, पकड़ती है, खींचती है, वो नहीं करने देती। उसने मेरा ट्राइपॉड भी तोड़ के रख दिया है। तो अभी मुझे फेविक्विक से चिपका के काम चलाना पड़ेगा क्योंकि अभी नया वाला परचेज़ भी नहीं कर सकती हूँ। तो गाइज़ ये था मेरा morning routine and night routine आपके साथ शेयर किया है मैंने। तो अभी मैं आप लोगों से बाद में बात करूँगी, अभी इशू आ गई है क्योंकि वो बात भी नहीं करने देंगे अच्छे से। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।